समय सबको एक बार मिलता है या तो सोना बना लो या तो सोने में गुजार दो जो जागत है वो पावत है जो सोवत है वो खोवत है आप नजर उठा कर देख लीजिए इस दुनिया में जितने भी महान और सक्सेसफुल लोग है उनमें से ज्यादा तर सक्सेसफुल लोग सूरज उगने से पहले उठ जाते हैं हम सभी बच्पन से सुनते आएं हैं कि हमें सुबह जल्दी उठना चाहिए और हर सक्सेसफुल लोग हमें सुबह जल्दी उठने का ही सजिसन देती हैं आखिर होता क्या है सुबह जल्दी उठने से जो सभी हमें सुबह जल्दी उठने के लिए बोलती हैं तो आज की इस वीडियो में मैं आपको सुबह उठने के 8 ऐसे फायदे बताने वाला हूँ जिसे जानने के बाद आप अपने आप ही सुबह जल्दी उठने लगेंगे हैं और वो सभी आपको हराने में लगें इसलिए अगर आप उस रेस में आगे निकलना चाहते हैं तो और एक्स्ट्र आफट लगाने के लिए सबसे जरूरी है एक्स्ट्रा और इस एक्स्ट्रा टाइम को आप सुबह जल्दी उठकर अचीव कर सकती हैं। माली जी आप रोज सुबह साथ बजे उठते हैं और अगले दिन से आपने चार बजे उठना सुरू कर दिया। तो रोज आपके पास 3 घंटे एक्स्ट्रा होंगे यानि कि हर साल आपके पास 1095 घंटे एक्स्ट्रा होंगे। मतलब हर साल आपके पास औरों से देड़ महिना ज्यादा होगा। अब आप इस देड़ महिने को जो आपको एक्स्ट्रा मिले हैं उसे आप खुद को इंप्रूफ करने में लगाएंगे और महनत करेंगे और आप दूसरों की तुलना में अपने गोश को जल्दी अचीव करेंगे जो डेली लेट उठते हैं सुब़ जल्दी उठने का दूसरा फादा ये है कि आपकी कॉंसेंट्रेशन पावर इंक्रीज होगी दोस्तों 4-5 बजे का जो टाइम होता है उसे ब्रह्म मुहरत बोला जाता है और जब हम इस समय उठते हैं तो हमारा दिमाग पूरी तरह से सांथ होता है और इस समय जब हम कोई काम करते हैं तो उस काम को हम पूरे कॉंसेंट्रेशन के साथ करते हैं उस काम को करने में हमारा पूरा मन लगता है जिससे वो काम परफेक्ट तरीके से हो पाता है और ऐसा करने से हमारी कॉंसेंट्रेशन पावर इंक्रीज होती है आप जो कुछ भी पढ़ेंगे वो सब आपको अच्छे से याद होगा इसलिए अगर आप एक स्टुडेंट है तो आपको तो सुबह जल्दी उठ कर जरूर पढ़ना चाहिए अब सुबह जल्दी उठने का तीसरा फाइदा ये है कि आप खुद को एनरजेटिक फील करते हैं सुबह सुबह हमारा दिमाग पूरी तरह से सांथ होता है और उसमें किसी भी तरह की कोई भी फाल्तू के ठाट्स नहीं आते हैं जिससे हमारा काम में मन लगता है और हमारी इच्छा सकती भी बढ़ती है और सुबह सुबह हमारा बलड सुगर लेवल कंट्रोल लाता है और इनी सब वजाओं से हम सुबह एनरजेटिक फील करती हैं अब सुबह जल्दी उठने का चौता फाइदा ये है कि डिस्ट्रेक्शन नहीं होता जब हम कोई काम दिन में करते हैं तो चारो तरफ से चीजें हमें डिस्ट्रेक्ट कर रही होती हैं किसी के कॉल सा जाते हैं तो कभी कोई नोटिफिकेशन काम कुछ और करना होता है मगर ध्यान कहीं और चला जाता है और इसी कारण से हमारा काम 2 घंटे के बजाए 4 घंटे में पूरा होता है लेकिन सुबह हमारे साथ ऐसा कुछ भी नहीं होगा जब हम सुबह जल्दी उठेंगे तो समय सभी लोग सो रहे होंगे क्योंकि किसी को भी अपनी नींद सुबह फाल्तों में खराब नहीं करनी अगर कोई आफी की तरह सुबह जल्दी उठ रहा है तो इसका मतलब है कि उसके भी सपने बड़े हैं मतलब जो लोग सो रहे हैं वो तो आपको डिस्टरप करी नहीं सकती और जो लोग जाग रहें उनके पास टाइमी नहीं होगा कि वो आपको डिस्टरप कर सकें यानि सुभा आपको डिस्ट्राइक करने वाला कोई भी नहीं होगा जिससे आपका अपने काम पर अच्छे से फोकस बना रहेगा जिससे आपका काम बहुत ही productivity के साथ होगा और सुभा का किया गया 2 घंटे का काम दिन के 4 घंटे के बराबर होगा दोस्तो आप सुबा जल्दी उठने का पाच्वा फाइदा ये है कि आप खुद को confident feel करोगे क्योंकि जब सुबा का हर काम productivity के साथ होगा इससे आपको हर रोज खुद की growth देखने को मिलेगा और आप हर रोज खुद से और अन्य लोगों से बहतर बनते जाएंगे और यही चीज आपके अंदर confidence build करेगी और आप खुद को confident feel कर पाएंगे अब दोस्तो सुबा उठने का छटा फाइदा है वो है positivity जब आप हर सुबा जल्दी उठेंगे और अपने काम पर focus करेंगे तो आपको अपने अंदर एक positivity का एसास होगा आपके दिमाग में अपने आप यह positive thought आना सुरू हो जाएगा कि आप सुबा उठकर अपने goals पर काम कर रहे हैं आपकी सुबा की अच्छी आदते ही आपको motivate करेंगे कि आप अपने लग्च को पाने के लिए हर मुम्किन को सिस कर रहे हैं आप अंदर से automatic feel करने लगेंगे कि आप जल्दी ही सफल हो जाएंगे इसलिए सुबा जल्दी उठने से आप positive रहते हो दोस्तो सुबा जल्दी उठने का 7वा फादा यह है कि आप खुद के अंदर improvement देखेंगे जब आप सुबा जल्दी उठेंगे खुद पर काम करेंगे अपने गोल्स के लिए मेहनत करेंगे तो आप खुद में improvement देखेंगे और इसी improvement की वज़ा से आप अपने लक्ष के करीब पहुसते जाएंगे दोस्तो सुबा जल्दी उठने का 8वा फादा यह है कि आप पूरा दिन खुष रहेंगे जब आप रोज सुबा उठ कर अपने लिए इतना कुछ करेंगे तो आपको खुद पर गर्व होने लगेगा आपको यह विश्वास होने लगेगा कि आप अपने लक्ष को अचीव कर लेंगे आपका मन पॉजिटिव रहेगा और आप energetic फील करेंगे जिससे होगा यह कि आप पूरा दिन खुष रहेंगे मैंने इतने सारे फायदों बता दियें जो आपको सुबा जल्दी उटने पर मिलेंगे जो आपको successful बनने में मदद करेंगे दोस्तों आप सुबा तब तक जल्दी नहीं उट सकते जब तक आपके पास कोई वज़ा ना हो सुबा उटने की वज़ा आपके सोने की वज़ा से बहुत बड़ी होनी चाहिए च्वाइस आपके हाथ में कि आपको सोना है या सफल बनना है early wake up motivation के लिए इस वीडियो पर click करिएगा और रोज रात को सोने से पहले इस वीडियो को देखना मद भूलिएगा I hope ये वीडियो आपको पसंद आई हो अगर पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करिएगा क्योंकि आपका एक लाइक हमें मोटिवेशन देता है ऐसे ही वीडियोज बनाने के लिए इसी अपने दोस्तों के साथ सेयर करिएगा ताकि उनको भी हेल्प मिले एसा ही पावरफुल वीडियोज देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बन लोटिफिकेशन आउन कर दीजे और खुछ से ये वादा करो की हम होंगे सफल जैन